Samsung Galaxy S9 और S9 Plus में टोटल तीन तरीके से आप स्क्रीन शॉट ले सकते हैं आज की वीडियो में हम वही देखेंगे कि कौन से कौन से वह तीन तरीके हैं जिस से हम स्क्रीन शॉट ले सकते हैं कोई वेक विंडो ओपन कर लेते हैं सबसे पहला तरीका यह है कि आप मोबाइल को यह जो पाम है इस तरह से टच करके कि स्लाइड करना है देखें यहां पर स्क्रीन शॉट ले लिया इसने यह पहला वाला जो तरीका है बस थोड़ा उतना कन्विनिंट नहीं लगेगा आपको लेने में इसको क्योंकि यह पाम कभी-कभी एक साइड से ही टच होके स्लाइड हो जाता है तो दिक्कत देता है यह नहीं लेता है कभी-कभी अब इस सेकेंड वाला तरीका हम देखते है कि कौन सा तरीका है दूसरा जिससे हम स्क्रीन शॉट ले सकते गैलक्सी एसनाइन एसनाइन प्लस दोनों में भी अभी इस स्क्रीन पर हम ट्राय करके देखते है यहां पर आपको वॉल्यूम का बटन देखेगा यह प्लस यह यह बटन दबाना है आपको साथ ही में जो स्क्रीन लॉक का बटन है यह वाला यह दोनों भी अगर आप साथ में प्रेस करते हैं देखिएगा थ्री टू वण गो देखिए इसना यहां पर स्क्रीन शॉट ले लिया यह रहा स्क्रीन शॉट अभी थर्ड एंड लास्ट जो है उस तरीके के बारे में हम जान लेते हैं यह सबसे अच्छा और इसको हमें बस एक्टिव करके रख देना है एक बार उसके बाद हमको जस्ट इसके सब टॉक करना है अभी आपको दिखा था हमें इसका कोई भी बटन हम टच नहीं करेंगे इस बार फिर भी बड़ी आसानी से देखिएगा जस्ट इसको हम लेने के लिए बोलेंगे स्क्री इसको प्राइब करता है इसी तरह से इसमें बिक्स पी वर्क करता है तो हम उसके माध्यम से देखेंगे कि कैसे ले सकता है यह तीसरा और मुझको सबसे पसंद दिदा तरीका लगता है चलिए अभी इसको ट्राइ करते है हाई बिक्स भी टेक अ स्क्रीन शॉट देखिए इ इसने यहां पर इसका स्क्रीन शॉट ले लिया है तो यह जो तरीका है थर्ड वाला इसमें आपको कोई भी बटन या स्क्रीन टच करने के ज़रूरत नहीं है जस्ट आपको बिक्स भी वाला जो अप्शन है उसको एक्टिव करके रखना है उसके बाद आप जस्ट उसको बोल देना है कि बिक्स भी को स्क्रीन शॉट लेने के लिए वो स्क्रीन शॉट ले लेता है यहां पर अच्छा लगा होगा तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना है मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई